दोस्तों, आवास मित्र का फॉर्म आप कैसे भरेंगे, आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा, क्योंकि आवास मित्र का फॉर्म भरने के लिए, उसमें नौकरी करने के लिए आ, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगी, क्या उम्र होगा, सारा कुछ इस video में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, भारत के अलग अलग राज्यों का अलग अलग नियम और शर्त है दोस्तों, तो आपको किस तरह से फॉर्म को भरना है मैं इसी video में सारी जानकारी आपको दूंगा। दोस्तों, क्या आपको करना पड़ेगा, यहाँ देखिए कि आवास मित्र का फॉर्म भरने के लिए आपको काम यह करना होगा कि गांव में यदि कौन व्यक्ति पात्र है, कौन अपात्र है, बारिश से बचने के लिए घर की आवश्यकता किसको अधिक है, और जो लोग पात्र हैं उनको न आवास निर्गत हो करके अपात्र लोगों को आवास मिल रहा है, तो यही सब जानकारी आपको अपने सेक्रेटरी और सचिव पंचायत में आपको देना है। यही आवास मित्र का कार्य होगा दोस्तों। ठीक तरह से आपको इन्वेस्टिगेशन करना है कि कौन पात्र है कौन अपात्र है, यह आवास मित्र का कार्य होगा। तो सर्वप्रथम दोस्तों, अलग अलग राज्यों के लिए अलग अलग फॉर्म है, अलग अलग डाउनलोड करना पड़ेगा। फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा दोस्तों, तो चलिए हम फटाफट आपको बताते हैं। यह देखिए, थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ, यह छत्तीसगढ़ के लिए है दोस्तों। तो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अभी 20 सितंबर तक फॉर्म को भरे जा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं छत्तीसगढ़ का ही बता देता हूँ इस फॉर्म को कैसे भरना है दोस्तों, क्या एलिजिबिलिटी होगी। यहाँ पर देखिए कि आपको क्या क्या लगेगा। हाई स्कूल का प्रमाण पत्र लगेगा, हायर सेकेंडरी स्कूल का प्रमाण पत्र, एम ए ग्रामीण विकास और बी ए डिप्लोमा, और इसके बाद अनुभव प्रमाण पत्र, सक्षम अधिकारी, न्यूनतम एक वर्ष का अनुभव। देखिए दोस्तों, इसमें से आपको बता देते हैं कि यह पूरा डॉक्यूमेंट्स आपके पास मान लीजिए नहीं है तो हाई स्कूल का भी है तो भी आप भर सकते हैं, एम ए का है तो भी आप भर सकते हैं। मतलब हाई स्कूल आप किए हैं तो आप इसके लिए एलिजिबिलिटी रखते हैं, ठीक है। इससे ऊपर हायर चाहे जितना है तो भी आप इसको भर सकते हैं। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अनापत्ति प्रमाण पत्र लगेगा दोस्तों, छत्तीसगढ़ निवासी होना चाहिए, आधार कार्ड लगेगा, पासपोर्ट साइज फ़ोटो, इसके बाद पूर्व में कार्यरत यह यदि यह नहीं भी है तो भी अब कोई दिक्कत नहीं है। और इसके बाद हम आयु की बात कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ देखिए, आयु आपका 18 से 45 वर्ष होना चाहिए। अब यहाँ फॉर्म को कैसे भरना है दोस्तों, चलिए हम यहाँ थोड़ा इसको जूम कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ देखिए आपको करना क्या है दोस्तों कि सर्वप्रथम आपको यहाँ पर अपना पंचायत को डाल देना है। इसके बाद एक पासपोर्ट साइज यहाँ आपको चिपका देना है। अब इसके बाद अभ्यर्थी का नाम यहाँ हिंदी में लिखना है दोस्तों। इसके बाद अल्फ़ाबेटिक कैपिटल लेटर में आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है, ठीक है, बड़े अक्षरों में। और जो एक चीज़ ज्ञात रहे दोस्तों कि आधार कार्ड से ही आपको नाम आपको देना है ताकि आगे आपको कोई दिक्कत न हो। और यहाँ एक चीज़ देख लेंगे दोस्तों कि इतना भरने के बाद अब आपको क्या करना होगा कि यहाँ पिता पति का नाम पहले हिंदी में आपको मेंशन करना है, वही नाम आपके यहाँ कैपिटल लेटर में मेंशन कर देना है। एक एक अक्षर अल्फ़ाबेटिक मतलब बड़े अक्षरों में होना चाहिए। फिर इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ यानी जन्म तिथि इसमें आपको मेंशन करना है, वहीं आपको यहाँ हिंदी में मेंशन करना है।
लिया जाए कि आपकी आयु है एक एक दो हज़ार चौबीस, तो इसमें आपको हिंद इसमें तो आपको अंक में लिखना है, यहाँ शब्द में आपको लिखना है एक एक दो हज़ार चौबीस। फिर इसके बाद दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस की आयु में आपका कितना वर्ष हो रहा है, कितना माह हो रहा है, कितना दिन हो रहा है, सब कुछ यहाँ आपको मेंशन कर देना है। फिर इसके बाद पुरुष है या महिला है या अन्य है, इसमें आपको मेंशन करना होगा। इसके बाद हाई स्कूल है या ये उत्तीर्ण है किस वर्ष में, यह सब कुछ आपको मेंशन कर देना है। और इसके बाद हायर सेकेंडरी है वहाँ आपकी भरना होगा। और बीटेक या डिप्लोमा है वह भी आपको यहाँ भरना होगा। ठीक दोस्तों, फिर इसके बाद यहाँ देखिए कि यह फॉर्म आपका भरा जा चुका है। अब चलिए हम दूसरा यह एक फिर से आपको फॉर्म को भरना होगा दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ जूम कर दिया है। अब आपको क्या करना होगा कि इसमें आपको पोस्ट ऑफिस का पता देना होगा पत्राचार का, जिससे पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपको अवगत कराया जा सके। एक मोबाइल नंबर आपको यहाँ दे देना है, आपका अपना अस्थायी पता यहाँ पर आपको देना है। ठीक है दोस्तों, यदि आप पूर्व में कार्यरत वेयर फुटवेयर टेक्नीशियन सहायता समूह, यदि आपको कोई अनुभव है तो यहाँ कार्य का पद लिखेंगे, कार्यकाल का नाम लिखेंगे और कार्य की अवधि, यह सब आपको डाल देना है। ठीक है दोस्तों, अब चलिए हम यहाँ इसको ऊपर करते हैं। यहाँ देखिए एक घोषणा पत्र आपको देना होगा दोस्तों। घोषणा पत्र में यह मतलब कहने का मतलब घोषणा पत्र का यह मतलब है कि यदि आप फॉर्म में कोई भी अनुचित जानकारी भरा है या पात्र आप नहीं है फिर भी पात्रता दर्शाते हैं तो उसके होने वाले दंड दंड को आप स्वीकार करेंगे और उसकी खित जिम्मेदारी आपकी होगी, अर्थ भरपाई आपको करना पड़ेगा। तो क्या करना है कि इसमें आपको जिस डेट को आप फॉर्म भर रहे हैं इसमें स्थान डाल देंगे दोस्तों। स्थान डालने के बाद दिनांक डाल देंगे, अपना नाम डाल देंगे, इसके बाद यहाँ हस्ताक्षर कर देंगे दोस्तों। ठीक है, और इसके बाद इसमें आवेदन प्राप्ति की अंतिम तिथि यहाँ आपको पढ़ लेना है। इसके बाद वह फॉर्म और यह फॉर्म दोनों पिनअप कर लेना है। और जो भी आप हैं, जो भी आप मतलब कि उसमें लगाए हुए हैं प्रमाण पत्र, मान लीजिए हाई स्कूल का लगाए हैं तो हाई स्कूल का, इसके ऊपर का लगाए हैं तो ऊपर का, और इसके बाद अनुभव प्रमाण पत्र और इसके बाद निवास प्रमाण पत्र, सब कुछ पिनअप करने के बाद आपको करना क्या होगा, सब कुछ पिनअप करने के बाद आप अपने प्रखंड कार्यालय, जनपद कार्यालय, पंचायत सहायक के पास, सचिव के पास, प्रधान के पास आप जमा कर देंगे। और आपका सिलेक्शन होने के बाद आपको ईमेल या मोबाइल नंबर के द्वारा आपको सूचित किया जाएगा और आप कार्य पे लग जाएंगे। तो I hope कि आपको video पसंद आया होगा दोस्तों। Video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हेल्पफुल कंटेंट आपके मोबाइल में विजिट करे। और यदि छत्तीसगढ़ राज्य से आप अलग राज्य से बिलोंग करते हैं तो कमेंट में ज़रूर कमेंट करिएगा कि आपको किस राज्य की जानकारी चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।